इस शहर में कांसुलेट खोलने वाला पहला देश भारत ही था और तब से यह शहर हमारे समंधों के कई माइलस्टोन का साक्षी रहा है फ्रेंट्स 2015 में स्थापित किया गया यह फोरम आज रश्यन फारिश के विकास में अंतराश्टिय सहयोग का एक प्रमूख वैस्ष्विक मंच बन गया है इसके लिए मैं राजप्रती पुतीन की दुरदर्शिता का अभिनंदन करता हूं और उन्हें बधाई भी देता हूं 2019 में मुझे इस फोरम में रूब्रू हिस्सा लेने का मोका मिला था उच समय हमने भारत की एक फार इस नीती की गोश्णा की थी और परणाम स्वरू रश्यन फार इस के साथ विबिन्नक शेत्रों में भारत का सहयोग बढ़ा है आज यह नीती भारत और रूस की स्पेशल एंड प्रिविलेज स्ट्रेजिक पार्टरशिप की एक प्रमुक्स तंब बन गई है फ्रेंड्स चाहे हम इंटरनेस्टरल नौर्थ साउथ कोरिडोर की बात करें चिन्य वल्दी वस्तोक मरिटाइम कोरिडोर की या नौर्दन सी रूट की भविश्य में कनेक्टिविटी हमारे समंधों के विकास में महत्वपूर्ण भूमी का निभाएगी भारत आर्केटीक विश्यों पर रुस के साथ अपनी भागीदारी को मजबूत करने के लिए इच्छुक है उर्जा के खेत्र में भी सहयोग की अपार संभावनाएं हैं उर्जा के साथ साथ भारत में फार्बा और डाइमन्स के खेत्रों में भी रश्यन फार इसके महत्वपूर्ण निवेश किये हैं रुस कोकिंग कोल की सप्लाई के माध्यम से भारतिय स्टील इंडिस्टी के लिए एक महत्वपूर्ण भागिदार बन सकता है हमारे बीच टाइलेंट की मोबिलिटी में भी अच्छा सहयोग बन सकता है भारतिय प्रतिभा ने विश्व के कई साधन संपनक्षेत्रों के विकास में योगदान दिया है मुझे विश्वास है कि भारतियों की प्रतिभा और प्रोफेश्नलिजम से रश्यन फारिस्ट में तेजी से विकास आ सकता है फ्रेंड्स भारत के प्राचिन सिध्धांत वसुधैव कुटुम कम ने हमें विश्व को एक परिवार के रूप में देखना सिखाया है आज के ग्लोबलाइज वर्ल्ड में विश्व के किसी एक हिस्से की घटनाए पूरे विश्व पर प्रभाव पैदा करती है यूक्रेन संगर्ष और कोविड महमारी से ग्लोबल सप्लाइज चेंज पर बड़ा असर पड़ा है फूड ग्रेंड, फ़र्टिलाइजर और फ्यूल की कमी विकासिल देशों के लिए बड़ी चिंता की विश्व है यूक्रेन संगर्ष की सुरुवात से ही हमने डिप्लोमसी और डायलोग का मार्ग अपनाने की आवश्रक्ता पर जोर दिया है हम इस संगर्ष को समाप्त करने के लिए सभी शांतिपूर्ण प्रयासों का समर्थन करते हैं इस सम्मन में हम अनाज और फटिलाइजर के सुरक्षित निर्यात समंदित हाल की सहमती का स्वागत भी करते हैं मैं एक बार फिर राश्प्रति पुतीम का धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने मुझे इस फोरम को सम्मोधित करने का आउसर दिया और इस फोरम में उपस्तित सभी भागिदारों को हारदिक शुब कामनाय देता हूँ बहुत-बहुत धन्यवाद आप सुन रहे थे प्रधानमंत्री दरद बोधी को जो पूर्वी आर्थेक मंच के प्लैनेरी स्टेशन में अपना संबोधन कर रहे थे कई प्रमुख बातों की तरफ उन्होंने ध्यान दिला